नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मैं हूं Aunindyo Chakravarty और इस हफ्ते हम बात करेंगे BSNL और MTNL के लिए जो संजीवनी बूटी वाला पैकेज लेकर आई है सरकार, क्या इससे BSNL और MTNL का लाभ होने लगेगा? क्या सरकार और इनको बेचने की नहीं सोचेगी? हाँ, सरकार कह रही है कि हम नहीं बेचेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि ये सिर्फ पहला स्टेज है। इसको सजा धजा के बाद में प्राइवेट सेक्टर को बेचा जाएगा, जिस तरीके से HPCL यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम और साथ में BPCL यानी कि भारत पेट्रोलियम का हुआ था, जिसमें सरकार ने अपना शेयर किसी और को बेच दिया था। तो देखिए इसका हिसाब इकोनॉमी का हिसाब किताब में। BSNL, MTNL दोनों कंपनियां ऐसे हैं जो घाटा करती है और बहुत सालों से घाटा करते हुए आई है। और इनको समझने के लिए मैं अपनी एक कहानी आपको बताता हूं। वो कहानी क्या है, पाँच साल पहले मैं अपनी खटारा गाड़ी बेचने की कोशिश कर रहा था OLX पे। फोटो देखते ही लोगों ने कहा कि सर हमें नहीं चाहिए, आप रख लीजिए। तो मेरे ड्राइवर ने कहा कि इसका डेंटिंग पेंटिंग करके फिर से फोटो डालते हैं। गाड़ी वही, डेंटिंग पेंटिंग कर दिया, डाल दिया, तुरंत बायर हाजिर। तो यही प्रॉब्लम इस वक्त BSNL MTNL का है। देखिए, पिछले साल साढ़े सत्रह हजार करोड़ का घाटा दोनों कंपनियों का हुआ है और अगर हम दोनों कंपनियों का कर्ज जोड़ लें तो वो तैंतीस हजार करोड़ है। कितने एम्प्लॉय हैं दोनों कंपनियों के? लगभग दो लाख लोग काम करते हैं यहाँ पर और हर महीने दोनों कंपनियों को मिलाकर चौदह सौ करोड़ रुपए देना पड़ता है वेतन के तौर पर। ये हाल इस वक्त ऐसा है उनका कि वो दे नहीं पाते। पिछले दो महीनों से आपने सुना होगा कि BSNL और MTNL के कर्मचारियों को उनका वेतन टाइम पर नहीं मिल रहा है। तो ऐसे में दिवाली से पहले अचानक ऐसा तोहफा लेकर सरकार क्यों आ गई, इस पर ज़रूर सवालिया निशान खड़ा होता है। तो उस सवाल का जवाब यही है कि जिस तरीके से मैंने अपने खटारा गाड़ी की डेंटिंग पेंटिंग की थी बेचने के लिए, उसी तरीके से सरकार भी वही करने की कोशिश कर रही होगी। आप जानते हैं कि बीजेपी की विचारधारा का एक अभिन्न अंग ये है, वो है निजीकरण यानी कि Privatisation. जितने भी सरकारी कंपनी है उनको प्राइवेट सेक्टर को बेचना, ये बीजेपी के आइडियोलॉजी का एक अंग है। वो कांग्रेस का भी है, लेफ्ट पार्टीज को छोड़ के सभी ये कहते हैं। और जितने भी मैं जिनको कहता हूँ गरीब विरोधी अर्थशास्त्री, किताबी अर्थशास्त्री हैं, वो भी यही कहते हैं कि सरकारी कंपनी में कोई काम नहीं करता है, बैठे-बैठे वेतन लेते हैं, इनको या तो बंद करो या बेच दो, प्राइवेट सेक्टर को बेच दो। उसी तरीके से पिछले पंद्रह साल से वो कहते आ रहे हैं कि BSNL और MTNL इन दोनों का भी निजीकरण यानी कि Privatisation होना चाहिए।
जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि दोनों कंपनियां घाटा करती है, उनका बहुत ज़्यादा लोन है, तो ये सब पहले सफाया करना पड़ेगा तभी कोई खरीदेगा। जो भी खरीदेगा उसको कोई फ़ायदा तो होना पड़ेगा ये खरीद कर। इसलिए सरकार सबसे पहले क्या कर रही है, लोन हटाने के लिए पंद्रह हज़ार करोड़ का सॉवरेन बॉन्ड फ्लोट करेगी, साथ में कुछ पैसा डालेगी और BSNL और MTNL के जितने भी एसेट्स हैं यानी कि उनके संपत्ति हैं उनको बेचना शुरू करेगी धीरे धीरे। अगले दो तीन सालों में अड़तीस हज़ार करोड़ के एसेट्स यानी कि संपत्ति बेचे जाएंगे। अब देखिए, अगर संपत्ति सारा बेच दिया गया तो कौन खरीदेगा, लेकिन ये BSNL और MTNL का पूरा संपत्ति नहीं है। BSNL का आप सिर्फ अगर ज़मीन और बिल्डिंग देख ले तो 2017-18 में वो लगभग पचहत्तर हज़ार करोड़ का था। MTNL का भी अगर आप देख लें कि उनका बुक पे कितना संपत्ति है, सिर्फ लैंड, प्रॉपर्टी और मशीनरी अगर आप देख लें तो वो लगभग दस हज़ार करोड़ है। दोनों को मिला लीजिए पचासी हज़ार करोड़ तो यही हुआ। तो अड़तीस हज़ार करोड़ का बेचने के बाद भी लगभग पैंतालीस से पचास हज़ार करोड़ का एसेट्स या संपत्ति इन दोनों कंपनियों के पास होंगे। उसके बाद सवाल आएगा कि कौन सी प्राइवेट कंपनी दो लाख कर्मचारियों की बोझ उठाना चाहेगी। इसलिए सरकार एक वीआरएस यानी कि वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम का प्लान दे रही है, जिसमें कैलकुलेट ये किया गया है कि लगभग 25 परसेंट लोग रिटायर होकर चले जाएंगे। तो दो लाख में से लगभग डेढ़ लाख रह जाएंगे, तो कम से कम थोड़ा सा सैलरी बिल कम हो जाएगा, टोटल हेड काउंट जो है वो भी कम हो जाएगा। साथ में BSNL MTNL को सरकार थोड़ा सा सस्ते में 2016 के दामों में 4G spectrum देगी। अब कोई भी कंपनी 4G spectrum लेने के लिए इन कंपनियों को खरीदने के लिए तैयार ज़रूर होंगी। साथ में सरकार एक और काम कर रही है, MTNL और BSNL का विलय कर रही है, यानी कि मर्जर कर रही है। MTNL BSNL के अंदर मर्ज हो जाएगा और एक ही कंपनी रहेगी। उससे क्या होगा, उतने सारे ऑफिस की ज़रूरत नहीं है, उतने सारे मशीन की ज़रूरत नहीं है, उतने सारे लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पहला तो वीआरएस हुआ, लोग वहां से गए, रिटायर हो गए, उसके बाद उतने सारे लोगों को लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हेड काउंट कम होगा, खर्चा कम होगा, एक सिंगल कंपनी होगी। तो साथ में एक और चीज़ देखिए कि दोनों कंपनियों को मर्ज करने के बाद इसको आप स्टॉक मार्केट में भी ले जा सकते हैं। एक बात जो दयानिधि मारन के टाइम आया था जब वो टेलीकॉम मिनिस्टर थे, वो ये था कि BSNL बड़ी कंपनी ज़रूर है लेकिन MTNL स्टॉक मार्केट पर लिस्टेड है, तो BSNL को MTNL के अंदर मर्ज कर दीजिए, MTNL कंपनी रहेगा, BSNL और नहीं रहेगा, लेकिन बहुत बड़ा कंपनी हो जाएगा, देश का सबसे बड़ा टेलीकॉम कंपनी बन जाएगा। तो उसको आप फिर से मार्केट में जाकर सेकेंडरी ऑफर करके पैसे उठा सकते हैं, फिर से शेयर बेच सकते हैं।
आप अगर शेयर मार्केट को थोड़ा भी फॉलो करते हैं या टेलीकॉम इंडस्ट्री को थोड़ा सा भी फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि इस वक्त किसी के पैसे वहां पर नहीं बन रहे हैं। Airtel का देख लीजिए, सबसे बड़ा कंपनी होता था एक वक्त, पिछले साल लगभग 5000 करोड़ का प्री टैक्स लॉस है, यानी कि टैक्स देने से पहले उनका घाटा 5000 करोड़ का हुआ है 2018-19 में। अगर हम जियो की बात करें तो उनका भी वैसा ही हाल है। हाँ, हर जगह आप जियो जियो सुनते हैं, लेकिन पिछले छः क्वार्टर से यानी कि डेढ़ साल से औसतन हर कस्टमर से कितना पैसा उनको मिलता है वो लगातार घटता रहा है। इसको कहते हैं एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, यानी कि आरपू। ये छः क्वार्टर यानी कि डेढ़ साल से लगातार घटता जा रहा है। तो ऐसे मार्केट में अचानक MTNL BSNL में पैसे डालने से वो क्या बिजनेस अच्छा करने लगेगी, मुनाफा करने लगेगी? सरकार कहती है दो साल में लगभग मुनाफा तो होने लगेगा, लेकिन क्या ये सच में होगा? अगर होगा भी तो ये इसलिए किया जा रहा है ताकि दो तीन साल में इसको बेचा जा सके। तो बात यह है, क्या सरकारी कंपनियों को सिर्फ मुनाफा करना चाहिए या उनको देश के बारे में सोचना चाहिए, लोगों के बारे में सोचना चाहिए, सर्विस प्रोवाइड करना चाहिए, जिस तरीके से कोई सरकार करती है। आप देखिए कि BSNL और MTNL आर्मी के काम आते हैं, दूर दराज जगहों पे काम आते हैं जो बाकी प्राइवेट सेक्टर के कंपनियां वहां पर नहीं जाते हैं। तो इसलिए इनको जिंदा रखना बहुत ज़रूरी है और इनको सरकारी सेक्टर में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सिर्फ लोगों की नौकरी की बात नहीं है, हाँ, लेकिन लोगों की नौकरी भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप पब्लिक सेक्टर यूनिट में काम करते हैं, अगर आप BSNL, MTNL से जुड़े हैं तो अपनी आवाज़ बुलंद कीजिए। जो इस वक्त आपको गले का हार लग रहा है, तोहफा लग रहा है, वो बाद में आपके गले का फंदा भी बन सकता है।